अब आप सब का हर्दिक स्वागत है आज मैं आप सभी को पार्शन मैनेजमेंट की बिशे में बताना चाहता हूं उसके पहले मैं संचिप में अपने बिशे में कुछ बताना चाहता हूं मैं 12 राम निर्जन जुन्जुनवाला कालेज आर्जे कालेज घाड को पर से अब रेजिशन बी ए स्पेशल एकॉनोमिक्स आर्जे कालेज मुव इनुवर्शिटी से किया इसके बाद मैं वीजटी आई से टेक्स्टाइल डिप्लोमा किया क्योंकि मेरी जौब जो है टेक्स् दीवाजिट करते हैं एक इनवर्ड आवप और जावक आउट वोर्ड दो काते में हम इसे डिवाइट करते हैं इसमें आवक के रूप में गाडियों से माल आता है और उस पे गाडियों को में से माल उतारने के बाद उसका मिलान किया जाता है कि कितने पार्शल भुक हुए किस आरार नंबर से भुक हुआ कितना पार्शल आया कोई शार्ट पार्शल आया तो इसका डुटी मेसेस किया जा फूटा हुटा हुटा है कि हम इसके यो प्रविया जाता है नियुदार्ष तो उसके उपर जो इसको पर और फेस जो कुछ रेलवे के शाप से है वो सुपिया जाता है और और आउट वर्ड में बुकिंग के शमय हम पार्शल जब व्यापारी या इजन्ट या या यात्री लेके आता है तो उसका हम सबसे पहले पैकिंग का ध्यान देते हैं पैकिंग का ध्यान इसलिए देते हैं कि वैसे तो इसकी ट्रेनिंग रेलवे प्रिश्चन उसका प्रिश्चन स्कूलों में से इसकी ट्रेणिंग मिलती है इसके बाद ही निक्ति दी जाती है फिर भी अपने कार्षेत्र में जब तक हम प्रेक्टिकल व्योहारिक रूप से कार्य नहीं करते हैं तब तक हमें आत्म विश्वास नहीं बढ़ता है और हम सेप्टी मेजर रेलवे और यात्रियों तथा उनके सामानों के सबकी सुरच्छा रेलवे को सुनिश्चिस करना है इसके लिए सामान के लिए उनका प्रेकिंग लेबलिंग एंड मार्किंग बहुत अच्छी तरह से जरूरी होना चाहिए पहले जरूरत है आपका समय की पंच्छुलिटी जो है हमें गाड़ी छूटने के पहले पार्सल को उनके प्रेम के अनुशार इस्टेशन वाइज लदान होना चाहिए तथा गाड़ी छूटने के पहले उसे पाच मिनट पहले उसे लाक और लेवल लग जाना चाहिए जैसे कि सोशियल नेट वर्किंग बहुत अच्छा है इसमें अच्छे बुरे सब्तरह के लोग आते हैं नए नए लोगों से जान पहचान बढ़ती हैं नए नए समश्याएं सामने आती हैं और उनका समाधा निकालना जाता है तो सोशियल नेट वर्क बहुत अच्छा हो जाता है जोकि एक दूसरे को कभी मिलते जूलते हलो हाय करते रहें हमारी फेमिली लाइफ क्या है हम 24 इंटू 7 में काम करते हैं घर में कुछ भी हो जाय कोई हादसा हो जाय आप फेमिली बच्चे के साथ तो आप काम छोड़ करके आपिस छोड़ करके नहीं आ सकते हैं जब तक आपको छोड़ा ना जाया वहाँ से सबसे अच्छा दिन तो होता है जब हमारे स्टाफ फूल डूटी पे आजावे और किसी को डबल न करना पड़े उस दिन तो बहुत अच्छा रहता है और अच्छे किसमिके पार्टी आवे सबका माल सही सलामत आवे पूरा माल आवे पार्ट में नयावे और किसी तरह से को भी इतना प्रेशर हो जाता है कि आपिस से भी और इंक्वारी पुलिस की आरपीएप की ब्यापारी के एक्षाथ में आ जाता है तो उस समय थोड़ा धहर रख करके सब काम को सिच्वेशन को हेंडर करना पड़ता है इसी तरह से हमारा हर दिन अलग-अलग होता है अलग- करता हूं कि पार्शर मैनेजमेंट के विशह में आप लोग को मैं एक बैलेंस्ट ओपिनियन अपना विचार दे पाया हूं इसमें आप अपना करियर चूँ सकते हैं धन्यवाद आपका दिन सुखे झाल